काल सर्प योग कहते किसको हैं और जोतिश में काल सर्प योग का अर्थ क्या है देखिए जोतिश में तमाम शुब और अशुब योगों का अध्यन किया जाता है जो शुब योग हैं उनके बारे में भी समझते हैं और जो अशुब योग हैं उनके बारे में भी समझते हैं और व्यक्ति के जीवन का अध्यन किया जाता है इसी क्रम में जोतिश में शुब और अशुब योग दोनों बताए जाते हैं एक अशुभ योग हाल फिलहाल में शामिल किया गया है और इस योग का नाम है काल सर्प योग काल सर्प योग के बारे में अभी भ्रह्म की स्थिती बनी हुई है कन्फ्यूजन की पोजीशन बनी हुई है कुछ लोग काल सर्प योग को सही मानते है कि ये वास्तों में होता है, इसका प्रभाव रहता है और कुछ लोग इसको गलत मानते हैं जो लोग काल सर्प योग को सही मानते हैं कि वास्तों में ये योग होता है वो लोग कहते हैं कि ये योग व्यक्ति के जीवन में विद्धवन्स कर देता है ऐसे लोगों का मानना है कि अगर आपकी कुंडली में काल सर्प योग है तो जीवन में किसी तरह की सुख और सफलता आपको प्राप्त नहीं होगी इसलिए इसके विशेश उपचार किये जाते हैं और काल सर्प योग का अगर सही समय पर उपचार ना किया जाए तो व्यक्ति जीवन में असफलता के अलावा कुछ नहीं पाता ये एक नजरिया है उन लोगों का जो लोग काल सर्प योग को मानते हैं या सही ठहराते हैं उनका कहना है कि समय रहते ही काल सर्प योग की शांती करा लेनी चाहिए तो इसके परिणाम बड़े बुरे होंगे बड़े अशुब होंगे अब ये जानते हैं कि सामान नितह जो लोग काल सर्प योग को मानते हैं स्वीकार करते हैं वो काल सर्प योग के बारे में क्या कहते हैं देखिए ऐसा माना जाता है कि जब राहू और केतू के एक तरफ सारे ग्रह आ जाते हैं तब काल सर्प योग बन जाता है राहू और केतू के एकसिस पर ग्रहों के आने से या राहू केतू के एक तरफ ग्रहों के आने से काल सर्प योग बन जाता है बहुत सारे तरीके के काल सर्पियोग बताये जाते हैं, जैसे अनंत, कुलिक, वासुकी, शंक्चून, तक्शक, पद्म, करकोटक, इस तरह के तमाम काल सर्पियोग बताये जाते हैं. कहा जाता है कि अलग-अलग भावों से अलग-अलग खानों से बनने वाला कालसर्प योग अलग-अलग प्रकार के दुष परिडाम देता है अलग-अलग प्रकार के खराब रिजल्ट्स प्रदान करता है ये जो काल सर्प योग है लोग ऐसा मानते हैं कि अगर ये कुंडली में हो तो ये करियर और धन की समस्या पैदा करता है जीवन में अपयश, विवाद और बाधा जैसी समस्या बढ़ा देता है यानि लोगों का ऐसा मानना है कि अगर आपकी कुंडली में काल सर्प योग है तो जीवन में हर कदम पर बाधा आएगी और जीवन में आपको सफलता नहीं मिलेगी लोग ये भी कहते हैं कि ये योग इतना खतरनाक होता है कि इसके होने पर कुंडली का कोई भी शुभ योग काम नहीं करता व्यक्ति को केवल और केवल असफलता ही मिलती है यानि लोगों का ऐसा मानना है कि अगर आपकी कुंडली में काल सर्प योग है तो कुंडली के जो बाकी शुभ योग हैं बाकी जो अच्छे योग हैं वो योग भंग हो जाते हैं और उन योगों का शुभ प्रभाव व्यक्ति को प्राप्त नहीं होता है यानि काल सर्प्योग एक इतनी बड़ी समस्या लोग मानते हैं कि इसके होने पर जीवन रुख जाता है इसलिए इसकी शांती जल्दी से जल्दी करवा लें प्राप्त